कितना भी मुझे उस पर भरोसा हो, लेकिन स्टॉप लॉस तो फिर भी रखूँगी ही रखूँगी। मेरे लिए ट्रेड मिस होना कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर मुझे समझ में नहीं आता है तो मैं ट्रेड ज़बरदस्ती लेना नहीं चाहती। और ऐसा होते होते एक दिन आता है जब हमारे trades overall net balance sheet जो हमारे साल की होती है वो पॉजिटिव रहती है। हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज मैं अपने स्टाइल से Bollinger band with RSI या RSI with Bollinger band, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ट्रेड कैसे निकालती हूँ, मैं अपना स्टाइल आपको सिखाती हूँ। सबसे बड़ी बात हमेशा मैं कहती हूँ और याद रखने की चीज़ है, ऑसिलेटर्स, इंडिकेटर्स ये सपोर्टिव है, ट्रेड price action पे होता है। जब तक प्राइस मुझे एक्शन नहीं बोलती है तब तक एक्शन नहीं लेना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कितना भी कॉन्फिडेंट ट्रेड हो, कितना भी मुझे उस पर भरोसा हो, लेकिन स्टॉप लॉस तो फिर भी रखूँगी ही रखूँगी, because मैं राइट हो सकती हूँ, गारंटी तो नहीं है ना, गलत भी तो हो सकती हूँ। Because मैंने अपनी स्टडी की है, कभी-कभी मार्केट में से सामने से क्या आ जाता है हमें पता नहीं चलता, इसलिए स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है। और स्टॉप लॉस की कीमत वो ही जान सकता है जो स्टॉप लॉस नहीं लगा के लाखों रुपए बर्बाद कर चुका है। हाँ, ये भी मैं मानती हूँ कि स्टॉप लॉस हिट होने के बाद टारगेट आता है, लेकिन स्टॉप लॉस की रिस्पेक्ट तो करनी ही पड़ेगी। कितनी बार भी वो करेंगे तो ही हम आगे बढ़ेंगे। और यही चीज़ हमें हमेशा लॉस में कंट्रोल करना सिखाती है और प्रॉफिट में इम्प्रूव करना सिखाती है। और ऐसा होते होते एक दिन आता है जब हमारे trades overall net balance sheet जो हमारे साल की होती है वो पॉजिटिव रहती है। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स। तो ये एक प्लेन चार्ट है, इसमें हम indicator प्लॉट करेंगे। सबसे पहले Bollinger band. मैं किसी की भी सेटिंग्स चेंज नहीं करती हूँ, जो जैसी है वैसे ही यूज़ करती हूँ। सिर्फ लोअर वाली रेड रखती हूँ, मिडल वाली ग्रीन रखती हूँ या कोई ब्लैक कलर रख लेती हूँ, और टॉप वाला बैंड जो है वो ब्लू रखती हूँ। बस ये मैं ज़रूर करती हूँ कि थिक रखती हूँ जिससे मुझे एट अ ग्लांस दिखे। और इसके साथ हम इंडिकेटर्स में से एक oscillator डालेंगे, RSI। RSI डाल दिया। इसके भी मैं कोई पैरामीटर्स चेंज नहीं करती हूँ, मैं 14 रखती हूँ और 14 के हिसाब से।
मैंने अपने बहुत से वीडियोस में बोला भी है कि मैं जो है 50 के ऊपर बाय करना पसंद करती हूँ। तो ये हमने एक बीच में 50 की लाइन बना ली। अब सिर्फ इसी से काम नहीं होगा। जब हम बाय करने के लिए जाते हैं तो हमें प्राइस एक्शन तो देखना ही है और उसके साथ में क्या RSI और Bollinger band दोनों हमें सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे जब मैं 50 के इधर आती हूँ तो Bollinger band में प्राइस बिल्कुल सिकुड़ा हुआ है। If you can see, Bollinger band बिल्कुल नैरो है, वोलेटिलिटी है ही नहीं, इसे साइडवेज या एकदम रेंज बाउंड कह सकते हैं। Bollinger band एक चीज़ का इंडिकेशन देते हैं कि वोलेटिलिटी बढ़ रही है कि कम हो रही है। और मार्केट अगर साइडवेज रहता है या कोई भी स्टॉक के प्राइस साइडवेज रहते हैं तो Bollinger band बिल्कुल नैरो और फ्लैट जैसा हो जाता है। अब जब Bollinger band नैरो और फ्लैट रहता है, जो कि इस एरिया में है, तो RSI भी मुझे इस एरिया में बार-बार 50 के ऊपर नीचे ले जाके मेरे स्टॉप लॉसेस हिट करवा सकती है। तो ऐसे में मेरा सपोर्टिव कौन है? ऐसे में मेरा सपोर्टिव है प्राइस एक्शन, और वो ही हमेशा मेरा सपोर्टिव रहेगा। लेकिन यहाँ पे हम बॉटम पे हैं और इस तरह से जब हम देख रहे हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो मूविंग एवरेज है ना Bollinger band की, ये 20 SMA है बाय डिफ़ॉल्ट। तो ये 20 के ऊपर अगर आ गई और 20 के ऊपर RSI भी 50 के ऊपर है, साथ में ओपन और लो, जो कि मेरा फेवरेट है, मैं हमेशा कहती हूँ कि ओपन और लो के पास में अगर हो, यहाँ पर अगर देखें तो 748.05, 748.05, ओपन और लो ऑलमोस्ट सेम है, RSI 50 के ऊपर है, Bollinger band में प्राइस जो है वो 20 SMA के ऊपर है। अब ये यहाँ से चलता है और अपर बैंड के साथ वॉक करना शुरू करता है। ये जो अपर बैंड के साथ वॉक करना शुरू करता है और फिर यहाँ पे ये नैरो हो गया, लेकिन यहाँ पे नैरो होके क्या हुआ है, RSI 50 के नीचे नहीं आई है। अब RSI 70 के ऊपर चली गई, तो वैसे भी मैंने कई वीडियोस में बताया है कि 70 के ऊपर तो मेरा सेल बनता ही नहीं है। हाँ, ये कर सकती हूँ कि जो मैंने यहाँ पे बाय किया था और जब यहाँ पे अंदर बंद हुआ या ओपन हाई दिखा तो मैं पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर सकती हूँ, because RSI is not below 50, तो मैं पार्ट प्रॉफिट्स बुक करूँगी, पूरा स्क्वायर ऑफ करके नेगेटिव नहीं जाऊँगी।
और वापस जैसे ही 70 के ऊपर आया, प्राइस ने बैंड के साथ चलना शुरू कर दिया, जिसे कहते हैं walking the band. Walking the band और साथ में एसएमए के ऊपर ही चल रहा है, 20 एसएमए के ऊपर। कहीं पे भी मुझे ये नहीं दिख रहा है कि ये एसएमए के नीचे आया हो या वॉकिंग की द बैंड या RSI 70 सब मेरे फेवर में चल रहा है। कंटिन्यू ट्रेड को होल्ड कर सकती हूँ, पार्ट पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर सकती हूँ। हाँ, पार्ट प्रॉफिट्स बुक करने की मेरी आदत है। और एक और आदत है कि जब मैं मान लो कोई शेयर फ्री हो जाता है तो मैं फिर नहीं बेचती, अगर वो अच्छा ब्लू चिप कंपनी है तो।
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद jyoti Mam फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग ट्रेडिंग सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
Free के शेयर्स मुझे बहुत पसंद है और लेडीज़ लोगों को फ्री का माल बहुत पसंद होता है। तो ऐसे करके अगर हम इसे यहाँ पे देखें, अब यहाँ पर क्या देखने मिल रहा है, यहाँ पे प्राइस 20 एसएमए को तोड़कर उसके नीचे बंद हुआ, उसका लो भी टूटा और RSI almost 50 के पास है। जैसे ही 50 के नीचे और ये ओपन और हाई सिर्फ 3 रुपए का कुछ फ़र्क है, हाफ परसेंट हम रफली पकड़ते हैं और RSI 50 के नीचे सारी प्रॉफिट बुक और उसके बाद शॉर्ट भी जा सकती हूँ। अगर एफ एन ओ का स्टॉक है तो शॉर्ट भी जा सकते हैं और पुट भी खरीद सकते हैं, कॉल भी राइट कर सकते हैं। And see the beauty, RSI भी और प्राइस भी, और प्राइस ने लोअर बैंड पर वॉकिंग चालू कर दी। अब यहाँ पे एक हैमर कैंडल बना है जिसे पिन बार भी कहते हैं। अगर चार्ट्स बहुत अच्छे से जानते हो तो इसको यूज़ करके यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन कट की जा सकती है। मैंने क्या कहा, भाव भगवान है, प्राइस एक्शन लेना है। अगर कट नहीं करनी है तो पार्ट प्रॉफिट्स तो बुक किया ही जा सकता है। चलिए एक ट्रिक बताती हूँ। मैंने एक ही लॉट शॉर्ट किए और मुझे उसमें पार्ट प्रॉफिट बुकिंग करनी है, तो उसके लिए मैं क्या करती हूँ कि मैं कैश में सर्टन शेयर्स बाय कर लेती हूँ, तो हो गई मेरी पार्ट प्रॉफिट बुकिंग। हाँ, माना कि मुझे उसमें पैसा लगाना पड़ेगा, फुल पैसा, बिकॉज मैंने डिलीवरी जो उठाई है, फ्यूचर्स में मार्जिन ही देना पड़ता है। लेकिन भाई पैसा कमाना है तो हाथ में पैसा भी तो होना चाहिए, तभी तो ऐसे अच्छे अच्छे मौके आएंगे कि हम एफ एन ओ में भी पार्ट प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं।
और इस तरह से चलते चलते वापस 50 के ऊपर और 50 के ऊपर। अब खाली सिर्फ 50 के ऊपर लेने से ही मैं ट्रेड नहीं लूँगी, मुझे साथ में क्या चाहिए, जो मेरा फेवरेट कैंडल है ओपन और लो पास में। तो ओपन और लो मुझे कहाँ पास में मिलता है, यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं बाय करूँगी, उसी के हिसाब से इसमें चलते जाएंगे। स्टॉप लॉस वही होगा एस एम ए 20, और मूवमेंट चलती जाएगी चलती जाएगी। और यहाँ फिर वापस ओपन हाई, RSI भी 50 के नीचे, प्राइस भी एस एम ए के नीचे, इसका लो तोड़ा और इसके बाद इसने मुझे शॉर्टिंग का चांस नहीं दिया बिकॉज उसमें कहीं भी ओपन और हाई नहीं है। तो ठीक है, ट्रेड मिस हो गया, मेरे लिए ट्रेड मिस होना कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर मुझे समझ में नहीं आता है तो मैं ट्रेड ज़बरदस्ती लेना नहीं चाहती, ना मैं ट्रेड के पीछे भागती हूँ। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि ज़रूरी नहीं है कि हर ट्रेड मेरा हो, लेकिन जब तक मेरा कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तब तक तो मैं ट्रेड नहीं लूँगी। तो आई होप कि ये मेरी Bollinger band with RSI की स्ट्रैटेजी की छोटी सी ट्रिक आप लोगों को पसंद आई होगी कि मैं कैसे इसको यूज़ करती हूँ। Thank you so much.